दोस्तों, आप जीमेल के यूजर हैं तभी इस वीडियो पर आए हैं और यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि अगर आप जीमेल पे काम करते हो, कई बार आपको जीमेल की कुछ सेटिंग बिल्कुल पसंद नहीं आती। आप ये चाहते हैं कि जीमेल पर जो ये फ़ॉन्ट का साइज़ आता है, ये फ़ॉन्ट का साइज़ आपको बिल्कुल पसंद नहीं आता, आपको लगता है ये साइज़ छोटा है और इस साइज़ को आप बड़ा करना चाहते हैं। आप चाहते हैं कि आपकी डिवाइस पर जब भी आप अपना जीमेल खोलें और जो भी उसके अंदर मेल दिख रहे हैं वो सारे मेल आपको बड़े साइज में दिखे, मीन उसका जो कंटेंट, जो टेक्स्ट लिखा रहता है वो बड़ा बड़ा सा दिखे, छोटा बिल्कुल ना दिखे। तो अगर आप ऐसा चाहते हैं तो आप बिल्कुल सही वीडियो पे आए हुए हैं। लेकिन यहाँ पर मैं आपको तीन मेथड बताऊंगा और तीनों मेथड को आपको देखना है और स्टेप बाय स्टेप फॉलो करना है। एक मेथड में आपको मैं ये तरीका बता दूंगा कि अगर आप इसको टेम्परेरी चेंज करना चाहते हैं तो टेम्परेरी वाला मेथड में बताऊंगा, और अगर आप ये चाहते हैं कि परमानेंट आपकी डिवाइस में ये सेटिंग हो जाए और उसके बाद फिर कभी वो सेटिंग बदले ना, मैं आप चाहें तो अपने जीमेल में जो भी मेल आए उनका साइज 20 कर सकते हैं, 25 कर सकते हैं, मीन बड़ा बड़ा सा आ जाए या छोटा आए, जैसा भी आपको पसंद आता हो वैसा आप एक बार सेट कर लें और उसके बाद फिर वो कभी बदले ना। तो यहाँ पर सारी चीजें मैं आपको बता दूंगा, परमानेंट वाला भी सोल्यूशन बताऊंगा और टेम्परेरी वाला भी बताऊंगा। और I hope आपको वीडियो पसंद आ जाएगा। और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर लीजिएगा भाई, और चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, दोस्तों में शेयर करिएगा, बेल नोटिफिकेशन भी ऑन करिएगा ताकि इस तरीके की वीडियोस आपको सबसे पहले मिलती रहें।
तो इसके लिए दोस्तों सबसे पहले आपको क्रोम एप्लीकेशन ओपन कर लेना है। क्रोम एप्लीकेशन ओपन करने के बाद जो स्क्रीन आपके सामने आएगी, जो यहाँ पर दिख रही है, मैंने यहाँ पे खोल लिया और यहाँ पर मैंने गूगल ओपन कर रखा है, ठीक है। आप भी ऐसी ओपन कर लीजिए। ओपन करने के बाद आपको अपना जीमेल ओपन करना है। देखिए यहाँ पर ये 9 डॉट्स हैं, इस पर क्लिक करके आप यहाँ से जीमेल ओपन कर लीजिए, ठीक है। तो ये जीमेल को ओपन कर देगा और जीमेल ओपन होने के बाद आपके सामने जो स्क्रीन आ रही है यहाँ पर कुछ इस तरीके से मैसेजेस आपको दिख रहे हैं और ये मैसेजेस एक पर्टिकुलर font size में आपको दिख रहे हैं, ठीक है। और लेकिन अगर इसका साइज में बढ़ाना है तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि मैं आपको तीन मेथड बताने वाला हूं, तो आप गौर से देखिएगा, तीनों मेथड मैं यहाँ पे डिस्कस कर लूंगा। ये हमारा सबसे पहले ये जो साइज दिख रहा है, है ना, इसको अगर हमें बढ़ा करके देखना है तो हमारे पास एक ऑप्शन होता है कि यहाँ पर जो ये थ्री डॉट्स दिख रहे हैं ना, इन थ्री डॉट्स पे हम क्लिक कर लेते हैं और थ्री डॉट्स पे क्लिक करने के बाद हम नीचे आ जाते हैं। यहाँ पर हमारे पास एक जूम का ऑप्शन रहता है, ठीक है। तो इससे अपने इसको हम बड़ा करके देख सकते हैं। जैसे हमने यहाँ पे प्लस पे क्लिक किया तो आप देखिए कि आपका जो ये मेल आए हुए हैं इनका साइज जो कंटेंट है, इसका जो फॉन्ट है वो बढ़ता चला जा रहा है। तो अगर आप इसको टेम्परेरी बड़ा करना चाहते हैं तो टेम्परेरी बड़ा करने का ये हमारे पास फीचर है, और अगर इसको छोटा करना चाहते हैं तो वापस आप अपनी जगह पे इसको ला सकते हैं, ठीक है। तो ये हो गया, इसको 100% पे रखेंगे तो जैसा ये नॉर्मल है वैसा ही दिखेगा। आप इसको और भी छोटा कर सकते हैं, ठीक है, तो और भी छोटा कर सकते हैं तो काफी छोटा हो जाएगा, लेकिन बेटर रहता है कि इसको हम 100 पे रखें जो कि रिकमेंडेड है पहले से। तो एक मेथड तो ये हो गया हमारा जिसमें हम टेम्परेरी इसको चेंज कर सकते हैं, लेकिन ये परमानेंट नहीं होता, ये केवल एट ए टाइम आप इसको ऐसा करके देख सकते हैं। अब हम आते चले दूसरे मेथड की तरफ। सेकेंड मेथड जो है वो ये कि हमारे पास ये पर्टिकुलर मेल्स हैं और इसके बाद हम क्या करते हैं कि हमें यहाँ पर जो ये बटन्स दिख रहे हैं, इन बटन्स में जो हमारा थर्ड बटन है ये सेटिंग का बटन है, इस पर हम क्लिक कर देते हैं और जैसे हम क्लिक करेंगे तो इसके अंदर ऑप्शंस कई सारे हैं, लेकिन हमें सी ऑल सेटिंग्स पर क्लिक करना है।
सी ऑल सेटिंग्स पे जाने के बाद हमारे पास ऐसे ऑप्शंस आते हैं और इन ऑप्शंस में आप देखेंगे ये जो स्लाइडर है इसको मैं थोड़ा सा डाउन करता हूँ। यहाँ पर लिखा हुआ है default text style, default text style लिखा है, सन सेरिफ लगा हुआ है। यहाँ पर ये साइज घटाने बढ़ाने का, वैसे नीचे इसकी शॉर्टकट की भी दिख रही है ब्लैक से, control shift minus minus, control shift minus plus ऐसे दिखा रहा है। तो लेकिन हमें इसका यूज नहीं करना है, हम सीधा सा इसके ऊपर आते हैं यहाँ पर और इस पर क्लिक कर देते हैं। देखिए हमारे पास ये ऑप्शंस हैं, लार्ज, नॉर्मल या स्मॉल। अगर हम इसको लार्ज कर देते हैं, मीन ह्यूज कर देते हैं तो काफी बड़ा दिखने वाला है कंटेंट, और स्मॉल कर देते हैं तो काफी छोटा दिखने वाला है। ठीक है, तो इसको अगर हम छोटा करते हैं या बड़ा करते हैं, सॉरी यहाँ पर छोटा करते हैं या बड़ा करते हैं तो देखिए कोई फर्क, हमने लार्ज किया, देखिए यहाँ पे कोई फर्क ही नहीं पड़ रहा है स्क्रीन पर। तो अगर हम इसको ह्यूज कर देते हैं तब भी यहाँ पर ये जो टेक्स्ट दिख रहा है ना, this is the what your body text will look like, यहाँ पर फर्क दिख रहा है, लेकिन बाकी कंटेंट आपका स्क्रीन का तो वैसा ही रह रहा है। स्मॉल कर दें तब भी फर्क पड़ रहा है। तो ये फर्क पड़ेगा कहाँ पर, तो यहाँ पर आपको समझना ये कि अगर मैं इसको ऐसा कर दूं, मैं इसको चलिए ह्यूज कर देता हूँ और यहाँ से हम फॉन्ट भी बदल सकते हैं। देखिए यहाँ पे एक ऑप्शन है फॉन्ट बदलने का, ठीक है, तो यहाँ से फॉन्ट बदल सकते हैं अपनी पसंद का। ठीक है, साथ ही साथ ये जो ऑप्शन है टेक्स्ट का कलर, अगर आप चाहते हैं तो आपका टेक्स्ट का कलर भी बदलेगा। जैसे मैं इसको कर देता हूँ टेक्स्ट का कलर थोड़ा सा ब्लूइश कर देता हूँ, ठीक है, तो ये हो गया। लेकिन इससे कोई फर्क नहीं पड़ रहा हमारी स्क्रीन पर, ठीक है। लेकिन क्या फर्क पड़ने वाला है वो मैं आपको बता रहा हूँ। इसको आप नीचे ड्रैग करके लाएंगे, सबसे पहले तो इसे सेव चेंजेस पे क्लिक करेंगे, फर्क तब पड़ेगा। जब हमने इसको सेव किया लेकिन अभी भी कोई फर्क नहीं दिख रहा है, तो क्यों नहीं दिख रहा है उसकी वजह क्यों, क्योंकि जब हम अभी यहाँ पर हम जाते हैं कंपोज पे, हम कंपोज पर जाते हैं और हम कोई मेल किसी को भेजते हैं, जैसे मैंने लिख दिया टू ए बी सी डी, ठीक है, और सब्जेक्ट में मैंने कुछ लिख दिया, ठीक है, और यहाँ पर जब हम मेल लिखेंगे तो हम लिख देंगे by the way you are invited, कुछ इस तरीके से हम इसको आ, करते हैं। तो आप देखेंगे कि यहाँ पर जो चेंज वहां पर हमने किया था वो चेंज हमें यहाँ पर दिख रहा है। जो हमारा नॉर्मल जो जिनको हमें भेजना है टू में, वो यहाँ पर देखिए फॉन्ट छोटा है, सब्जेक्ट का फॉन्ट छोटा है, लेकिन यू आर इनवाइटेड का फॉन्ट बड़ा है और हल्का सा ब्लूइश भी दिख रहा है। तो इस तरीके से यहाँ पर हम इसको चेंज कर सकते हैं। तो ये हो गया हमारा सेकेंड मेथड, मीन हम जिसको मेल भेज रहे हैं उसका फॉन्ट हमें कैसा रखना है, वो भी डिफॉल्ट में कैसा रखना है। हालांकि ऑप्शंस यहाँ भी आपको मिल जाते हैं ऐसा करने के लिए, ठीक है, लेकिन अगर आप चाहते हैं कि आप परमानेंट इसको सेट कर दें कि भाई इतना ही बड़ा मुझे करना है, तो आप ये सेटिंग परमानेंट वहां से कर सकते हैं। चलिए ये तो हो गया हमारा एक सेकेंड मेथड। अब हम चलते हैं थर्ड मेथड की तरफ। तो इसको यहाँ से हम बंद कर देते हैं, मतलब जो फर्क पड़ेगा वो इन मेल्स को देखने का नहीं पड़ेगा, जो फर्क पड़ेगा सेटिंग में जाकर के वो यहाँ पर पड़ेगा बॉडी टेक्स्ट में, मतलब यहाँ पर जो हम मेल भेजते हैं।
इसको बंद कर देते हैं। अब इसके बाद हम आते हैं थर्ड मेथड, जिसका मैंने कहा था कि थर्ड मेथड हम कैसे यूज करेंगे। तो थर्ड मेथड के लिए हमें क्या करना होगा, जैसे हम चाहते हैं कि ये जो हमारा कंटेंट है, ये वाला जो मेल हमें दिख रहा है, ये परमानेंट हमें बड़े ही दिखे और टेम्परेरी मुझे नहीं करना है। तो परमानेंट अगर मुझे थोड़ा बड़ा करना है तो इसके लिए हमारे पास एक ऑप्शन है कि यहाँ पर जो थ्री डॉट्स दिख रहे हैं, अगेन वहीं पर मैं लेकर के आया हूँ और यहाँ पर मैं क्लिक कर देता हूँ। इस पर क्लिक करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर हमें ऑप्शन मिलता है एक सेटिंग का, ऐसा बटन दिखता है सेटिंग का, इस पर हमें क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद हमारे पास कई सारी चीजें दिख रही हैं यहाँ पर। हम चले जाएंगे सीधा अपीयरेंस पर। अपीयरेंस में हम जाएंगे तो अपीयरेंस में हमारे पास यहाँ पर ऑप्शन मिल जाएगा। थोड़ा सा इसको स्लाइड डाउन करते हैं, ये देखिए आ गया हमारे पास font size. और भी कई सारी सेटिंग है, वो आप अपने हिसाब से चेंज करके देख सकते हैं, इवन पेज को जूम करना और कई सारी चीजें। तो यहाँ पर font size जो लिख रहा है, यहाँ पर मीडियम रिकमेंडेड दिख रहा है, और इस पे अगर मैं क्लिक करके इसको मैं वेरी स्मॉल या स्मॉल या लार्ज या वेरी लार्ज पे क्लिक कर दूं तो वैसा ही हो जाएगा। तो हालांकि मैं इसको अभी वेरी स्मॉल लिखा, मैं इसको थोड़ा सा लार्ज कर देता हूँ, ठीक है। लेकिन लार्ज करने से फौरन की फौरन इसके ऊपर कोई असर नहीं होगा। अच्छा, इसमें कोई सेविंग का बटन नहीं होता, ठीक है, क्योंकि ये ऑटोमेटिक अपडेट लेता है। तो आपको करना कुछ नहीं है, आपने कर दिया ये काम। अब आप इसको सीधा बंद कर दीजिए। अब आप देखेंगे कि जैसे ही आपने वहां से चेंज किया, देखिए आपके फोन का साइज थोड़ा सा बड़ा हो चुका है। इवन थोड़ा सा बड़ा और भी करके एक बार देख सकते हैं। सेटिंग में जाएं और अपीयरेंस में गए और font size वेरी लार्ज का ऑप्शन सबसे नीचे, इस पर मैंने क्लिक किया। तो जब मैं वेरी लार्ज के ऑप्शन पे क्लिक कर देता हूं तब देखिए क्या फर्क पड़ता है। इसको मैं बैक कर देता हूं और बंद ही कर देता हूं इसको मैं। तो देखिए काफी बड़ा दिखने लगा है हमें ये। तो लेकिन ऐसा नहीं कि आपने एक बार इसको सेट कर दिया तो आप इसमें कोई चेंज नहीं कर पाएंगे। आप इसमें वापस फिर से वही सब चेंजेस कर सकते हैं। वापस आपको करने के लिए फिर आपको थ्री डॉट्स पे ही जाना है, सेटिंग पर जाना है और सेटिंग पे जाने के बाद अगेन आपको यहाँ पर अपीयरेंस में जाना है। अगर आप नॉर्मल सेटिंग करना चाहते हैं जैसा था गूगल रिकमेंडेड, ठीक है, तो यहाँ पर आप जाएंगे font size और इसको आप लिख देंगे मीडियम रिकमेंडेड, मतलब जो इन्होंने खुद रिकमेंड किया। और इसको करने के बाद हम वापस इसको बंद कर देते हैं तो ये ऑटो अपडेट लेता है। जैसे मैंने बताया कोई सेविंग का बटन नहीं होता यहाँ पर, ठीक है। तो आप देखेंगे नॉर्मली जैसा था ये दिखने लगा। I hope आप समझ गए होंगे कि मैंने जो चीजें आपको स्टार्टिंग में बताई थी वो चीजें आप यहाँ पे कर चुके हैं। और अगर वीडियो पसंद आ गया होगा तो वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, चैनल पर नहीं पा रहा चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, दोस्तों में शेयर भी करिएगा।